जय जिनेन्द्र। दिगंबर जैन महासमिति राजस्थान अंचल द्वारा आयोजित ई धार्मिक संस्कार शिक्षण शिविर में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए Sanskar sarovar bhag-3 का पाठ 1 पंच परमेष्ठी पढ़ाऊंगा। शिविर में आप सभी बहुत अच्छे से पढ़ रहे हैं और आपके लिए ई बुक के साथ साथ एनिमेशन, पीपीटी, वर्कशीट और क्लासरूम टीचिंग ये आपको सपोर्ट्स हम दे रहे हैं <clears throat> जिनसे आप बाद में भी पढ़ सकते हैं। यूट्यूब चैनल जैन पाठशाला जयपुर आपने सब्सक्राइब कर लिया होगा तो आपको नया नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाएगा। <clears throat> आए पढ़ें पंच परमेष्ठी। हम और आप णमोकार मंत्र पढ़ते हैं। मैंने णमोकार मंत्र का एक चैप्टर फर्स्ट का आ, Sanskar sarovar bhag-1 का चैप्टर सेकंड णमोकार मंत्र महामंत्र में पंच परमेष्ठी का स्वरूप बताया था, णमोकार मंत्र का अर्थ बताया था। <clears throat> इसके बाद में आप एक बार उसको जरूर देख लें ताकि आपको सामान्य अर्थ मालूम हो। णमोकार मंत्र में पांच पद हैं, अरहंत, सिद्ध, आचार्य, उपाध्याय और साधु। बोलो कितने पद हैं? पांच। परमेष्ठी कितने? पांच। कौन कौन से? अरहंत जी, सिद्ध जी, आचार्य जी, उपाध्याय जी और साधु जी। सबको याद है? तो जो परम पद में स्थित हों उन्हें परमेष्ठी कहते हैं। परमेष्ठी किसे कहते हैं? जो परम पद, परम श्रेष्ठ, जो श्रेष्ठ पद में स्थित हों उन्हें परमेष्ठी कहते हैं। और पांच होने के कारण से ये पंच परमेष्ठी कहलाते हैं। क्लियर? फर्स्ट अपन आज इन पंच परमेष्ठी का स्वरूप पढ़ने जा रहे हैं। अरहंत जी, सिद्ध जी, आचार्य जी, उपाध्याय जी, साधु जी। मेरे साथ सबको लर्न करना है, याद करना है। इनके मूल गुण वो भी आपको याद करवाएंगे। और आप पेन कॉपी लिए हो तो लिखते जाएं, रोक रोक के तो ज़्यादा बेस्ट है। जो आत्मा ग्रस्त पना त्याग कर मुनि धर्म अंगीकार कर निज स्वभाव साधन द्वारा चार घातीय कर्मों का क्षय करके अनंत चतुष्टय, अनंत दर्शन, अनंत ज्ञान, अनंत सुख, अनंत वीर्य रूप विराजमान हुए, वे अरहंत कह परमेष्ठी कहलाते हैं।
फर्स्ट, पहली परिभाषा किसकी है? अरहंत परमेष्ठी। मैंने शायद पहले भी बताया है कि यहाँ पंच परमेष्ठियों में कोई व्यक्ति को नमस्कार नहीं किया है, ये पद हैं और इन पदों में, उस पदों में जो स्थित हैं उनको नमस्कार किया है। तो भूत भविष्य वर्तमान में जो सिद्ध अरहंत इत्यादि होंगे उन सबको नमस्कार है। यहाँ पे अरहंत परमात्मा की परिभाषा, अरहंत परमेष्ठी की परिभाषा में बताया कि जो संसारी आत्मा ग्रस्तपना त्याग करके फर्स्ट घर से निवृत्ति लेके मुनि धर्म अंगीकार करके निज स्वभाव साधन के द्वारा चार घाती का, चार घाती कर्म कौन कौन से? आठ कर्म का चैप्टर पढ़ेंगे अपन, उसमें पढ़ाऊंगा मैं। पहला ज्ञानावरणी, दर्शनावरणी, मोहिनी और अंतराय। चार घाती कर्म कौन कौन से? रिपीट कर लें। ज्ञानावरणी, दर्शनावरणी, मोहिनी और अंतराय। ये चार घाती कर्मों का नाश किया तो चार अनंत चतुष्टय प्रकट हुए। अनंत दर्शन, अनंत ज्ञान, अनंत सुख और अनंत वीर्य। चार कर्म नष्ट करके चार गुण प्रकट हुए। और जो अरहंत केवल ज्ञानी सर्वज्ञ रूप से समोसरण में विराजमान हैं वो अरहंत कहलाते हैं, जिनकी दिव्य देशना हम और आप सुनते। तीर्थंकर और भगवान वाले चैप्टर में मैंने वो डिफाइन करके पढ़ाया है तीर्थंकर और भगवान को। इसके बाद में आप लोग उसको ज़रूर देख लें ताकि आपको पता चले कि सामान्य अरहंत और तीर्थंकर अरहंत में क्या अंतर है। अरहंत परमात्मा के छियालीस मूल गुण, कितने मूल गुण हैं? छियालीस, फोर्टी सिक्स। कौन कौन से? दस जन्म के अतिशय, दस केवल ज्ञान के अतिशय, चौदह देवकृत, आठ प्रातिहारी, चार अनंत चतुष्टय। बोलो, रिपीट करो। दस जन्म के अतिशय, दस केवल ज्ञान के अतिशय, चौदह देवकृत, आठ प्रातिहारी, चार अनंत चतुष्टय। इसमें से जन्म के अतिशय बालक से रिलेटेड शरीर के हैं, दस जन्म के अतिशय। इसके बाद जो चौदह प्रातिहारी हैं वो देवकृत और प्रातिहारी इत्यादि, ये सब समवसरण से रिलेटेड, बाह्य सामग्री से रिलेटेड हैं। केवल चार जो अनंत चतुष्टय हैं वो अनंत चतुष्टय उनके आत्मक गुण है और वो आत्मा से संबंध रखने वाले हैं। कौन कौन से? अनंत दर्शन, अनंत ज्ञान, अनंत सुख, अनंत वीर्य। <clears throat> अनंत परमात्मा की परिभाषा सबको याद हो गई। फिर से रिपीट कर रहा हूँ।
जो आत्मा गृहस्थ बना त्याग कर मुनि धर्म अंगीकार कर निस्वभाव साधन द्वारा चार घातीय कर्मों का क्षय करके अनंत चतुष्टय रूप विराजमान हैं, उन्हें अरहंत कहते हैं। उनके छियालीस मूल गुण हैं, दस जन्म के अतिशय, दस केवल ज्ञान के अतिशय, चौदह देवकृत, आठ प्रातिहारी और चार अनंत चतुष्टय। ये बुक में जो आप ई बुक देखेंगे Sanskar Sarovar as it is उसमें परिभाषा लिखी है, सबको लर्न हो गई। अपन पढ़ते हैं सेकंड सिद्ध परमेष्ठी। क्या पढ़ने वाले हैं? सिद्ध परमेष्ठी। परिभाषा ऊपर वाली एज it is ले लेना, नीचे भी। क्यों? क्योंकि अरहंत जो चार घाती कर्मों के नाश करके कुछ समय बाद चार उन्होंने चार घातियों का नाश किया, उसके कुछ समय बाद चार अघाती कर्मों का क्षय होने पर समस्त परद्रव्यों से जिनका संबंध छूट गया, जो पूर्ण मुक्त हो गए और लोक के अग्रभाग में किंचित न्यून पुरुषाकार रूप विराजमान हुए हैं, वो सिद्ध हैं। क्या क्या फिर से रिपीट कर रहा हूँ। सिद्ध कैसे होते हैं? अशरीरी, निराकार और मुक्त होते हैं। कहाँ विराजते हैं? लोक के अग्रभाग में, लोकाकाश के अग्रभाग में। कैसे? किंचित न्यून पुरुषाकार, जो जिस अवस्था से मोक्ष आता है, खड़गासन पद्मासन, उसके किंचित न्यून अवस्था में आत्मा के प्रदेश वहाँ रहते हैं। सिद्ध की परिभाषा क्या हुई कि जिन्होंने चार घाती कर्मों का नाश तो कर ही दिया था, उसके थोड़े दिन बाद, कुछ समय बाद में <clears throat> आघाती कर्मों को नष्ट करके और वह पूरे संसार से मुक्त हो गए, जीवन मुक्त और देह मुक्त हो गए और लोक के अग्रभाग में अशरीरी विराजमान हुई वो आत्मा सिद्ध परमेष्ठी कहलाती है। उनके कितने मूल गुण हैं? आठ। कितने मूल गुण हैं? आठ। क्षायिक सम्यक्त, अनंत दर्शन, अनंत ज्ञान, अगुरु लघुत्व, अवगाहनत्व, सूक्ष्मत्व, अनंत वीर्य, अव्याबाद। बुक में लिखे हुए हैं। एक दो आया याद करने का, बहुत बढ़िया। समकित दर्शन ज्ञान, अगुरु लघु अवगाहना, सूक्ष्म बीरजवान, निरावाद गुण सिद्ध के। ये आठ गुणों को याद करने का दोहा है जो बुक में लिखा हुआ है। <clears throat> फर्स्ट है, बोलो जोर से, क्षायिक सम्यक, अनंत दर्शन, अनंत ज्ञान, अगुरु लघुत्व, अवगाहनत्व, सूक्ष्मत्व, अनंत वीर्य और अव्याबाद। ये गुण किसके हैं? सिद्ध के। सिद्ध ने कितने कर्मों को नष्ट किया? आठ। कितने कर्मों को? आठ।
कौन कौन से? चार घाती, चार अघाती, ज्ञानावरणी, दर्शनावरणी, मोहिनी, अंतराय, आयु, नाम, गोत्र गोत्र और वेदनी, ये आठ कर्म उन्होंने नष्ट किए हैं। नेक्स्ट, आचार्य परमेष्ठी, जो रत्नत्रय के धारी हैं, मुनि संघ के नायक, निर्विकल्प स्वरूपाचरण में मग्न रहने वाले शिष्यों को दीक्षा, प्रायश्चित, धर्म उपदेश देने वाले आचार्य होते हैं। आचार्य के छत्तीस मूल गुण हैं, बारह तप, दस धर्म, छह आवश्यक, पंच पंचाचार और तीन गुप्ती। ऐसे छत्तीस मूल गुण किसके? आचार्य के। अब अपन बात कर रहे हैं णमोकार मंत्र में ऊपर के दो भगवान अरहंत सिद्ध और नीचे के तीन साधु हैं, आचार्य, उपाध्याय और साधु। तो सामान्य साधु में तीनों आ जाते हैं, लेकिन संघ की व्यवस्था के हिसाब से अपन डिफाइन करते हैं तो आचार्य किसे कहते हैं कि जो जो मुनि धर्म के धारक, रत्नत्रय के धारक, संघ के नायक, पूरे संघ को चलाने वाले होते हैं। वो क्या क्या काम करते हैं? योग्य शिष्यों को दीक्षा देते हैं। कोई गलती करे, दोष हो, हो तो उसको प्रायश्चित विधि से शुद्ध करते हैं। फिर जो धर्म उपदेश देते हैं और क्या करते हैं, संघ का संचालन करते हैं। ऐसे खुद भी आत्मा में लीन रहते हैं, स्वरूपाचरण चारित्र में खुद भी लीन रहते हैं और दूसरों को भी लीन रहने के लिए प्रेरित करते हैं। ऐसे आचार्य, आचार्य के छत्तीस मूल गुण होते हैं। बारह तप, ये जो मैं बता रहा हूँ ये अलग-अलग वीडियो हमारे जैन पाठशाला चैनल पे मैंने क्लास पढ़ाए हैं, वहाँ से आप देख सकते हैं डिटेल में। <clears throat> तप, आवश्यक, पंचाचार इत्यादि के अलग-अलग वीडियो देखें आप। बारह तप, दस धर्म, पंच पंचाचार, छह आवश्यक, तीन गुप्ती, ये आचार्य के छत्तीस मूल गुण हैं। उपाध्याय जो द्वादशांग आगम शास्त्रों के ज्ञाता, मुनि संघ में पठन और पाठन करते हुए आत्मस्वरूप में लीन रहते, वह उपाध्याय परमेष्ठी हैं। उनके पच्चीस मूल गुण, ग्यारह अंग और चौदह पूर्व। कितने मूल गुण हैं? ट्वेंटी फाइव, पच्चीस। सेकंड जो प्रशासनिक पद है संघ में, मुनि संघ में, वो है उपाध्याय का। उपाध्याय किसको कहते हैं? जो द्वादशांग के ज्ञाता होते हैं और क्या काम करते हैं? आगम शास्त्र, चारों अनुयोग होते हैं ना, कर्णानुयोग, प्रथमानुयोग, करणानुयोग, चरणानुयोग, द्रव्यानुयोग, चारों अंगों के मूल आगम शास्त्रों के जो ज्ञाता होते हैं, संघ में स्वयं पढ़ते हैं, साधुओं को पढ़ाते हैं, व्याकरण इत्यादि का ज्ञान कराते, वह उपाध्याय परमेष्ठी कहलाते हैं। उनके कितने मूल गुण हैं? पच्चीस, ट्वेंटी फाइव।
ग्यारह अंग और चौदह पूर्व, ऐसे ट्वेंटी फाइव पच्चीस हो गए। साधु आचार्य उपाध्याय को छोड़कर संघ में और जो साधु होते हैं वह समस्त मुनि धर्म के धारक, आरंभ परिग्रह के त्यागी, अट्ठाईस मूलों का निरतिचार पालन करने वाले साधु कहलाते हैं। उनके कितने मूल गुण हैं? अट्ठाईस, ट्वेंटी एट याद रखिए। पंच महाव्रत, पांच इंद्रिय विजय, पांच समिति, छह आवश्यक और सात शेष गुण। किसके? साधु परमेष्ठी के। संघ में जो सामान्य साधु हैं, किनको? आचार्य उपाध्याय को छोड़ के, वो समस्त आरंभ परिग्रह से रहित होते हैं, किसी प्रकार की उनको चिंता नहीं होती है। और मुनि धर्म का जो दिगंबर अवस्था है उसको धारण करते हैं, पालन करते हैं, अट्ठाईस मूल गुण का पालन करते हैं, दोष नहीं लगाते हैं, वह साधु कहलाते हैं। बोलो जोर से, कितने मूल गुण हैं साधु के? अट्ठाईस, याद होना चाहिए। बोलो पांच महाव्रत, पांच इंद्रिय विजय, पांच समिति, छह आवश्यक, सात शेष गुण। शेष गुण में वही केस लोन्स, खड़े खड़े आहार और इत्यादि के सब लिए गए। मैं फिर से बोल रहा हूँ, जिनको डिटेल पढ़ना है, मैंने एक एक परमेष्ठी की अलग क्लास पढ़ाई है, उसको आप पढ़ें। यहाँ तो पाठ के हिसाब से केवल सामान्य स्वरूप बताया जा रहा है। आज अपन ने अभी पंच परमेष्ठी, अरहंत सिद्धाचार्य उपाध्याय और साधु ये पांच परमेष्ठी का स्वरूप पढ़ा। परमेष्ठी किसको कहते हैं? जो परम पद में स्थित हैं उन्हें परमेष्ठी कहते हैं। अरहंत के कितने मूल गुण? छियालीस, सिद्ध के आठ, आचार्य के छत्तीस, उपाध्याय के पच्चीस, साधु के अट्ठाईस। इस प्रकार से ये सामान्य स्वरूप अपन ने पढ़ा है। एक नमो कर्मंत वाला आप वीडियो जरूर देख लें, उसमें पंच परमेष्ठी का डिटेल मैंने बताया, और एक तीर्थंकर और भगवान भाग एक वाला वीडियो देख लें तो आपको अच्छा लगेगा और विषय समझ में आएगा। आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन नहीं कराए हो तो आप ज़रूर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हमारे लिंक पर करा दें शिविर के। और आप मैं ई बुक डाउनलोड कर ही ली होगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब आप ज़रूर कर लें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। धन्यवाद। जय जिनेन्द्र।